नमस्कार दोस्तों, राजस्थान वीडियो एग्जाम के लिए हम देख रहे थे rajasthan gk और rajasthan gk में भूगोल की क्लास नंबर दो रहेगी, जिसके अंदर हम देखेंगे राजस्थान की जलवायु। राजस्थान की जलवायु से रिलेटेड सत्तर प्रश्न लेकर आया हूं, जिनमें से बीस वो प्रश्न है जो विभिन्न जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएं हुई है उनके अंदर आए हुए हैं और बाकी पचास परसेंट आपकी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। और संपूर्ण जो जलवायु टॉपिक है वो आपका इन सत्तर क्वेश्चनों के द्वारा कंप्लीट आपको याद हो जाएगा, इसलिए अंत तक बने रहें। और अगर आप वीडियो की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करके जो नए आपके साथी हैं उनके पास भी इस वीडियो को पहुंचाने का प्रयास करें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर में किस प्रकार की जलवायु मिलती है? B S H W, C W G, A W या बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। पूछा क्या है? कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर में किस प्रकार की जलवायु मिलती है दोस्तों? द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती संस्कृत विभाग दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये क्वेश्चन आया, सही रहेगा एक number option B S H W प्रकार की, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो है, कोपेन वर्गीकरण के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा डूंगरपुर जिले के लिए है? तो डूंगरपुर जिले में कौन सी कोपेन वर्गीकरण के अनुसार जलवायु मिलती है? A W, B S H W, B W H W या फिर सी डब्ल्यू जी। प्रयोगशाला सहायक दो हज़ार उन्नीस के अंदर जो एग्जाम हुआ था उसके अंदर आया हुआ क्वेश्चन है और सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर एक ए डब्ल्यू प्रकार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिक अधिकतम विषमता पाई जाती है? बाड़मेर, जयपुर, जैसलमेर या बांसवाड़ा। प्रयोगशाला सहायक दो हज़ार उन्नीस का ये क्वेश्चन है, किस जिले के अंदर वार्षिक वर्षा में अधिक विषमता ये पाई जाती है? जैसलमेर के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती दो हज़ार अठारह का ये क्वेश्चन है। पूछा क्या है कि कौन से जिले हैं जो आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? देखिए मित्रों, यहाँ पे पहला ऑप्शन है राजसमंद, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़, यही सही रहेगा आपका। राजसमंद, भीलवाड़ा तथा चित्तौड़गढ़ है ये आपके आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलते हैं। कथन दिया है आपको, राजस्थान में जनसंख्या का वितरण असमान है। आगे देखिए कारण क्या है। राज्य में जलवायु तथा उच्च उच्च वचीय कारकों से विधिवत विविधता पाई जाती है। तो यहाँ पे आपको कथन दिया है कि जनसंख्या है राजस्थान में, उसका वितरण असमान है और यह हमको देखने को मिलता है। इसका जो मुख्य कारण है वो जलवायु और जलवायु के साथ जो कारक है उनके द्वारा। तो दोनों कथन भी सही है, कारण भी सही है। एस तथा आर दोनों सही, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह है, राजस्थान में संभाव्य वाष्पीकरण वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सर्वाधिक किस जिले में है? द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2018 का ये क्वेश्चन है। पूछा क्या है, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन की जो वार्षिक दर है वो सर्वाधिक वो रहेगी आपके जैसलमेर जिले के अंदर। दो नंबर ऑप्शन क्या रहेगा, सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान के किस प्रदेश में एडब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो हमने पहले क्वेश्चन देखा था प्रयोगशाला सहायक वाला, जिसके अंदर डूंगरपुर में पूछी थी, तो डूंगरपुर में हमने एडब्ल्यू बताया था। अब बताइए डूंगरपुर कौन सी क्षेत्र में आता है इनमें से? दक्षिणतम प्रदेश के अंदर। तो एक नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। सेकंड ग्रेड टीचर एग्जाम 2018 का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, निम्न में से राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक वर्षा की परिवर्तितता पाई जाती है? किसके अंदर? सुदूर पश्चिमी भाग, उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिणी भाग या उत्तरी भाग? सुदूर पश्चिमी भाग के अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश थ्री बी बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान, थ्री बी यानी बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान में कौन सा जिला इनमें से सम्मिलित नहीं है? टोंक, करौली, धौलपुर, भरतपुर और धौलपुर। तो सही रहेगा यहाँ पे टोंक जिला सम्मिलित नहीं है, एक नंबर ऑप्शन। बाकी करौली, दो, भरतपुर और धौलपुर ये बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान में सम्मिलित है। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नांकित में से कौन सा राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व है? पशुधन सहायक 2019 का ये क्वेश्चन है। कौन सा राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व है? तापमान है, वनस्पति है, समुद्र से दूरी है या समुद्र तल से ऊंचाई है? समुद्र से जो दूरी है वो है दोस्तों, तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राजस्थान में मरुस्थलीकरण की सबसे प्रभावी प्रक्रिया कौन सी है? मरुस्थलीकरण की सबसे प्रभावी प्रक्रिया कौन सी है? पवन अपरदन, जल संचयन, वनस्पति अवनयन या फिर जल अपरदन। सही रहेगा आपका यहाँ पे वनस्पति अवनयन, तीन नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर बारह है, थॉर्नवेट जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग जिस जलवायु प्रदेश में पाया जाता है वह है। तो थॉर्नवेट के अनुसार राजस्थान कौन, राजस्थान है इसका अधिकांश भाग कौन से जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है? E A D, C A W, D A W या डी बी डब्ल्यू? किसके अंदर आता है? डी ए डब्ल्यू के अंतर्गत। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, राजस्थान के किस जिले में सबसे अधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? दैनिक तापांतर राजस्थान के किस जिले में मिलता है? यह मिलता है दोस्तों आपके जैसलमेर के अंदर। दैनिक तापांतर की बात हो रही है मित्रों यहाँ पे, तो सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर है आपका चौदह, निम्न में से किस जिले को राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा प्राप्त होती है? कौन से जिले को वार्षिक वर्षा सर्वाधिक प्राप्त होती है? सिरोही जिले को। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो सर्वाधिक जो वार्षिक वर्षा है वो माउंट आबू में होती है। एक नंबर ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा मित्रों, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, राज्य में राज्य में पूर्व से पश्चिम की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा में क्या परिवर्तन होगा? पूर्व से पश्चिम की ओर अगर आप जाओगे तो वर्षा में क्या होगा? वृद्धि मिलेगी, कमी मिलेगा, कोई परिवर्तन नहीं मिलेगा, या इनमें से कोई नहीं? तो पूर्व से जैसे आप धौलपुर से निकले और जैसलमेर की ओर जा रहे हैं तो जैसे बढ़ेंगे आगे वैसे वैसे कमी मिलती जाएगी वर्षा में। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राज्य का वह भाग जब वार्षिक तापांतर कम तथा वायु में आर्द्रता की मात्रा सदैव बनी रहती है, यानी जहां पर वार्षिक तापांतर तो बहुत कम और वायु में आर्द्रता सदैव बनी रहती है, यह तो दक्षिणी भाग में है, डब्ल्यू क्षेत्र में, दक्षिणी भाग के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, राज्य का वह जिला जहां ग्रीष्म काल में सर्वाधिक आंधियां चलती है। बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आया हुआ भी है एग्जामों के अंदर। राज्य का कौन सा जिला है जहां ग्रीष्म काल में सर्वाधिक आंधियां चलती है? गंगानगर के अंदर चलती है मित्रों। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला है। शुष्क जलवायु वाला जिला, शुष्क जलवायु है जैसलमेर की। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, जलवायु है, ये जलवायु क्या होती है मित्रों? जलवायु क्या होती है? किसी क्षेत्र की भौगोलिक दशा, किसी विशेष स्थान की प्राकृतिक स्थिति, दीर्घकालीन वायुमंडलीय दशाएं या उपरोक्त सभी। जलवायु होती है दोस्तों दीर्घकालीन वायुमंडलीय दशाएं। ऑप्शन तीन आपका सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वर्षा ऋतु में मानसून हवाओं की दिशा होती है। वर्षा ऋतु के अंदर जो मानसूनी हवाएं होती है उनकी दिशा, तो अरब सागरीय बात करें तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर है आपका बाईस, पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के लिए, ध्यान से पढ़े, पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के लिए उत्तरदायी मूल अंशदायी कारण है कौन सा है? देखिए, दृष्टि छाया प्रदेश में क्षेत्र में अवस्थिति सही है। अति उष्ण स्थल खंड पर दक्षिण पूर्वी आर्द्रतावाही हवाओं का आकस्मिक प्रवेश, ये भी सही है दोस्तों। आगे देखिए, भारतीय मानसून का प्रक्रिया क्षेत्र ये नहीं है, और अरावली पर्वत क्षेत्र की स्थिति जो मानसूनी हवाएं हैं उनके समांतर है, इसीलिए बिना टकराए सीधी मानसूनी हवाएं निकल जाती है, तो ये भी सही है। एक, दो और चार यहाँ पे सही है, तो आपका सही रहेगा एक नंबर ऑप्शन। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा वाला जिला है। सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा वाला जिला, बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर दो झालावाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, वायु का तापमान बढ़ने पर निरपेक्ष आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ता है? वायु में तापमान बढ़ रहा है तो आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आर्द्रता भी घटती जाएगी। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, किस जलवायु प्रदेश में शीत ऋतु में चक्रवाती वर्षा होती है? तो कोपेन के अनुसार जो जलवायु प्रदेश है उनमें से किसके अंदर किसके अंदर है जो शीत ऋतु में चक्रवाती वर्षा होती है? सी ए डब्ल्यू के अंदर। ऑप्शन तीन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, राजस्थान में शीतकाल में वर्षा करने वाले विक्षोभों की उत्पत्ति कहां से होती है? जो शीतकाल के अंदर मावठ होती है तो ये मावठ है, इनके जो विक्षोभ है इनकी उत्पत्ति कहां से होती है? भूमध्य सागर और कैस्पियन सागर से। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एक हजार मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह में गुजरती है, कहां से? देखिए ऑप्शन पहला है सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़। सही है दोस्तों, पहला ही। एक हजार मिलीबार की समदाब रेखा है वो जुलाई माह के अंदर सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से गुजरती है। क्वेश्चन नंबर है अट्ठाईस, जिस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक है वह है। वार्षिक वर्षा का, वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक मिलता है देखने को, वो मिलता है जैसलमेर जिले में। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, राज्य का आर्द्र जिला कहलाता है, कौन सा है सर्वाधिक आर्द्र जिला? झालावाड़। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, लू शब्द से क्या तात्पर्य है? ये लू क्या होती है मित्रों?
लू लू होती है बहुत ही गर्म और शुष्क, यानी विदाउट नमी, नमी के बिना की हवाएं। तो गर्म व शुष्क हवाएं हैं उनको लू कहा जाता है, जो राजस्थान में जो हमारी ग्रीष्म ऋतु होती है उसके अंदर पश्चिम दिशा की ओर से चलती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मानसून पवने ग्रीष्म ऋतु में बहती है। जो मानसून पवने होती है वो ग्रीष्म ऋतु में समुद्र तल से स्थल की ओर, समुद्र से स्थल की ओर। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राजस्थान में सबसे अधिक गर्मी किस महीने में होती है? राजस्थान के अंदर सर्वाधिक जो गर्मी है वो कोई ने कौन से महीने में? जून महीने के अंदर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्षा रेखा है। कौन सी समवर्षा रेखा है जो राजस्थान को दो भागों में बांटती है दोस्तों? पचास सेमी की समवर्षा रेखा। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, राज्य का उत्तरी भाग, राज्य का उत्तरी भाग जो गंगानगर है मरुस्थलीय क्षेत्र में स्थित होने पर भी आर्द्रता की अधिकता का प्रमुख कारण क्या है? गंगानगर आपको पता है मरुस्थलीय क्षेत्र में आता है, फिर भी वहां पर आर्द्रता है। तो आर्द्रता क्यों है? जैसलमेर में तो नहीं है। इसका मुख्य कारण है नहरों की अधिकता। गंगानगर के अंदर नहरों की अधिकता है, इस वजह से। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, राज्य के पश्चिमी भाग में कम वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? जो राज्य का पश्चिमी भाग है, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, यहां पे कम वर्षा का कारण क्या है दोस्तों? देखिए, पहला है अरावली पर्वतमाला का दक्षिण पश्चिमी मानसूनी पवनों के समांतर स्थित होना, पश्चिमी भाग की गर्म शुष्क वायु द्वारा आर्द्रता को सोख लेना, समुद्र तट से दूरी, ये तीनों कारण है। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है आपका, सुमेलित कीजिए। जलवायु प्रदेश और जिले दिए गए हैं, इनको सुमेलित आपको करना है। पहला है शुष्क जलवायु प्रदेश, शुष्क है आपके जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर, ये तो देखिए यहाँ पे शुष्क जलवायु की बात की जा रही है चार नंबर में। आर्द्र जलवायु प्रदेश, आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत जिले आते हैं दोस्तों आपके भरतपुर, धौलपुर, उदयपुर। अति आर्द्र जलवायु प्रदेश, अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में आते हैं सिरोही, झालावाड़ और बारा। और अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश की बात करें तो जालोर, पाली, नागौर। तो चार एक दो तीन आपका सही रहेगा, एक नंबर ऑप्शन यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्न में से कौन सा कोपेन का जलवायु प्रदेश का वर्गीकरण नहीं है? कोपेन का जो जलवायु प्रदेशों का वर्गीकरण है वो इनमें से कौन सा नहीं है? ए डब्ल्यू है, बी एस एच डब्ल्यू है, सी डब्ल्यू जी है, सी ए डब्ल्यू नहीं है। चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं अड़तीस की ओर।
निम्न में से सत्य कथन को चुनिए, इनमें से जो सत्य है उसको आपको चुनना है। देखिए मित्रों, पहला है अरावली के पश्चिमी भाग में स्थित जिलों में वार्षिक वर्षा का औसत 50 सेमी से कम है। पश्चिमी भाग में 50 सेमी से कम है, जबकि पूर्वी भागों में 50 सेमी से 100 सेमी तक है। सही है ये। राज्य में वार्षिक वर्षा का औसत सत्तावन दशमलव पाँच सेमी है, जिसका वितरण सौ से सॉरी दस से सौ सेमी के मध्य, ये भी सही है। राज्य में वार्षिक वर्षा का सर्वाधिक औसत दक्षिणी अरावली और दक्षिणी पूर्वी भाग में 90 सेमी से अधिक है, यह भी सही है। एक दो तीन सही है, मतलब आपका उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी पवनों को स्थानीय भाषा में कहा जाता है। जो बंगाल की खाड़ी से मानसूनी पवनें राजस्थान की ओर आती है उनको क्या कहा जाता है स्थानीय भाषा में? उनको कहा जाता है पुरवाई। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, ईएडी जलवायु पाई जाती है। ईएडी जलवायु किधर पाई जाती है? बाड़मेर और जैसलमेर के अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है मित्रों, राजस्थान में कौन सी जलवायु नहीं पाई जाती है? इनमें से शुष्क, अर्ध शुष्क, आर्द्र या ध्रुवीय। शुष्क है, अर्ध शुष्क है, आर्द्र है, लेकिन ध्रुवीय नहीं है। तो चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, करिए विचार दोस्तों। पहला है, राजस्थान में वर्षा दक्षिण और दक्षिण पूर्व से उत्तर और उत्तर पश्चिम में घटती जाती है। तो पहला कथन क्या है मित्रों यहाँ पे? सही है। मानसून की अरब सागरीय शाखा राजस्थान में वर्षा का प्रमुख स्रोत है, यह भी सही है। पश्चिमी राजस्थान केवल शीतकाल में वर्षा प्राप्त करता है, यह गलत है। राजस्थान का 50% भाग शुष्क एवं अर्धशुष्क जलवायु का है, यह भी सही है। तो यहां पे एक, दो और चार सही रहेगा, तीन नंबर ऑप्शन सही आपके क्या है यहां पे सही है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन सा सुमेलित नहीं है? एडब्ल्यू दक्षिणी राजस्थान सही है, सी डब्ल्यू जी उत्तरी राजस्थान गलत है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू शुष्क मरुस्थल और बी एस एच डब्ल्यू अर्ध शुष्क मरुस्थल। तो यहां पे आपका दो नंबर है जो क्या है सही रहेगा, गलत दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चवालीस देखिए मित्रों, चवालीस नंबर क्वेश्चन है, वर्षा ऋतु में मानसून हवाओं की दिशा किस ओर से किस ओर होती है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, वर्षा को जलवायु प्रदेश प्रदेशों के वर्गीकरण का आधार माना। जो जल जल वर्षा है उसको जलवायु प्रदेशों का जब वर्गीकरण कर रहे थे तो वर्षा को आधार किसने माना था? शुष्क कोपेन ने, केंड्रू ने, टिवार्ता ने या थोरनवेट ने? किसने माना था? थोरनवेट ने। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से अभिप्राय है शुष्क उष्ण कटिबंधीय यानी मरुस्थल प्रदेश। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैतालीस है, डी ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। डी ए डब्ल्यू जो जलवायु है मेवात में बांसवाड़ा डूंगरपुर, बूंदी सवाईमाधोपुर या भरतपुर, मेवात के अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, मानसून शब्द किस भाषा के शब्द से बना है? मानसून शब्द अरबी भाषा के शब्द से बना हुआ है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, किस दिशा में राजस्थान में वर्षा की मात्रा में वृद्धि होती है? कौन सी दिशा में? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व या दक्षिण से उत्तर, ऊपर नहीं है दोस्तों, उत्तर है ये। तो यहां पे सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन, उत्तर पश्चिम से अगर हम दक्षिण पूर्व की ओर जाते हैं तो वर्षा की मात्रा में हमें वृद्धि मिलेगी। क्वेश्चन नंबर पचास है, मावट क्या होती है मित्रों? ये मावट क्या होती है? भूमध्य सागरीय चक्रवातों से होने वाली वर्षा को मावट स्थानीय भाषा में कहा जाता है। शीतकाल में ये होती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, राजस्थान की सर्दियों में वर्षा मुख्यतः आती है, कहां से आती है? उत्तर पश्चिमी हवाओं से। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, शीतकाल में भूमध्य सागर से उठने वाले पश्चिमी विक्षोभ के कारण होने वाली वर्षा जो राज्य में रबी की फसलों के लिए फायदेमंद है उसको क्या कहा जाता है? उसको मावट कहा जाता है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, भारत में उपलब्ध भारत में उपलब्ध निम्न परिस्थितियों में से राजस्थान में सर्वाधिक रूप से उपलब्ध है कौन सी? वायु तापमान में अतिशयता, वर्षा में बहुत अधिक विषमता वाली। दोस्तों राजस्थान में सर्वाधिक ये भी जो है उपलब्ध है ये परिस्थिति कौन सी? वर्षा में बहुत अधिक विषमता। बात करें जैसलमेर, बात करें झालावाड़ की तो आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौपन है, राजस्थान में वाष्प वाष्पन वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सबसे अधिक किस जिले में है दोस्तों? जैसलमेर के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए, राजस्थान की जलवायु के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? कौन से कथन सत्य है वो आपको यहां पर बताने हैं दोस्तों। तो देखिए यहां पे आपका पहला है, राज्य की जलवायु उष्ण शुष्क प्रकार की गलत है। राज्य में कुल वर्षा का नब्बे प्रतिशत भाग दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है, सही है। राज्य में वर्षा की मात्रा दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर कम होती जाती है, यह भी सही है। राज्य की जलवायु उष्ण आर्द्र, ये चौथा कथन है, राज्य की जलवायु उष्ण आर्द्र प्रकार की है, ये भी गलत है। यहाँ पे दोस्तों बी और सी ही आपके सही है। तीन नंबर ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, पूर्वाई हवा कहते हैं, पूर्वाई हवा किसको कहते हैं दोस्तों? पूर्व से आने वाली नमी युक्त हवाओं को पूर्वाई हवा, बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वतमाला की निम्न में से कौन सी स्थिति के कारण है? अरावली पर्वतमाला की कौन सी स्थिति के कारण कम वर्षा का कारण है दोस्तों? इसका मानसून के समांतर होने, मानसूनी हवाओं के समानांतर, तो बिना टकराए मानसूनी हवाएं आगे निकल जाती है, इस वजह से राजस्थान में कम वर्षा हो पाती है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, राजस्थान में बहुधा सूखा एवं अकाल पड़ने का कारण क्या है दोस्तों? अरावली का दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर प्रसार, जिस प्रकार मानसूनी हवाएं चलती है उसी प्रकार इसका प्रसार है, तो विरोध ये उत्पन्न करती नहीं है, वर्षा कम हो पाती है उससे। क्वेश्चन नंबर उनसाठ है, राजस्थान का वह जिला जिसमें औसत वर्षा सबसे अधिक होती है, औसत वर्षा सर्वाधिक होती है वो होती है झालावाड़ के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर साठ है, वार्षिक वर्षा की प्रतिशत मात्रा में अधिक उतार चढ़ाव वाला जिला है। अधिक उतार चढ़ाव रहता है वो रहता है जैसलमेर के अंदर। दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ में चलिए मित्रों, राजस्थान में जून माह में न्यूनतम वायुदाब जिस जिले में संभावित है वह है, जून महीने के अंदर न्यूनतम वायुदाब बनता है वो बनता है जैसलमेर जिले के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, अर्ध शुष्क जलवायु वाला जिला है। अर्ध शुष्क जलवायु वाला जिला है, अर्ध शुष्क जोधपुर है, झालावाड़ है, जयपुर है या प्रतापगढ़ है। यहाँ पे अर्ध शुष्क की बात हो रही है तो जयपुर रहेगा। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, राज्य में अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों के कारण होती है दोस्तों? अधिकांश वर्षा राजस्थान के अंदर जो होती है मित्रों वो दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाओं के कारण होती है। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौसठ है हमारा, निम्न में सुमेलित नहीं है। सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला, सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला है आपका जैसलमेर। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला जैसलमेर नहीं है, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला झालावाड़ है। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका है सुमेलित है, सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, राज्य में वार्षिक वर्षा का औसत है, राज्य की वार्षिक वर्षा का औसत है सत्तावन दशमलव पांच सेमी, साढ़े सत्तावन सेमी, मतलब सत्तावन से अट्ठावन सेमी के मध्य दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है छियासठ, राजस्थान में सर, सर्वाधिक वर्षा होती है। राजस्थान में जो सर्वाधिक वर्षा है वो बंगाल की खाड़ी के मानसून से होती है। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, राजस्थान की उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र की जलवायु है। राजस्थान के जो उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र है उसकी जलवायु पूर्व में आर्द्र तथा पश्चिम में शुष्क। ऑप्शन दो आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, कथन गर्मी के मौसम में दक्षिणी पश्चिमी मानसून से राज्य में बहुत कम वर्षा होती है। कारण, राजस्थान समुद्र तट से बहुत अधिक दूर होने के कारण ये दोनों मानसूनी धाराएं प्राय शुष्क हो जाती है। तो यहां पर मित्रों आपका कथन और कारण दोनों सही है, कथन और कारण दोनों के दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर 69 है, प्रादेशिक दृष्टि से अरावली के पश्चिम में स्थित जिलों में वार्षिक वर्षा का औसत अरावली के पूर्व में स्थित जिलों की तुलना में है कम दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। और चलते हैं आज की क्लास के अंतिम क्वेश्चन की ओर। निम्न में से असंगत है। देखिए वर्षा होने वाले दिनों की सर्वाधिक संख्या किसके अंदर? झालावाड़ जिले में, सही है। वर्षा होने वाले दिनों की न्यूनतम संख्या जैसलमेर जिले में, यह भी सही है। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला झालावाड़, यह भी सही है। सबसे न्यूनतम वर्षा जैसलमेर में होती है, चूरू में नहीं, तो यह गलत है। चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। तो राजस्थान की जलवायु से रिलेटेड आज हमने यहाँ पे सत्तर क्वेश्चन देखे। कैसे लगे कमेंट करें जल्दी से। अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करें, वीडियो को अपने सभी वीडियो अभ्यर्थियों के पास शेयर करें और नए सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।